नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है दैनिक समाचार विश्लेषण। सत्र के विषय आपके समक्ष हैं। आज के सत्र में हम चर्चा करेंगे डीप स्टेट का दुश्मन, काला सागर व रूस, अमृत सरोवर योजना, सुंदरवन पर संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट, चीनी कंपनियों की मदद के लिए 400 के खिलाफ कार्यवाही तथा तिवा जनजाति पर। सत्र के अंत में हम मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न की चर्चा करेंगे, जिससे संबंधित उत्तर संरचना भी हम आपको देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला आलेख आपके समक्ष है, इसे पेज नंबर तेरह से लिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर टू में आईआर और जीएस पेपर फोर में एथिक्स से है। इसमें हम चर्चा करने जा रहे हैं डीप स्टेट के दुश्मन पर। विसिल ब्लोइंग वेबसाइट विकीलीक्स के सह संस्थापक जूलियन असांजे को यूनाइटेड किंगडम से अमेरिका में प्रत्यर्पित करने की प्रक्रिया के संदर्भ में एक बड़ा कदम देखा गया है, जब ब्रिटिश गृह सचिव के द्वारा इस कदम को आगे बढ़ाया गया है। हालांकि विकीलीक्स ने इसके संदर्भ में बयान जारी करके इस निर्णय के खिलाफ कानूनी लड़ाई को लड़ने की बात की है। आपको ये ध्यान रखना है कि असांजे आपराधिक आरोपों के लिए अमेरिका में वांछित हैं, जिसमें 2010 में विकीलीक्स की हजारों गुप्त अमेरिकी फाइलों को लीक करने की कार्रवाई के लिए जासूसी अधिनियम को तोड़ना शामिल है। उन्हें जासूसी अधिनियम के उल्लंघन के लिए 175 साल तक की जेल की सजा का सामना करना पड़ सकता है। इस संदर्भ में आपको इस पूरे मामले को समझने की आवश्यकता है। सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि जूलियन असांजे गोपनीयता विरोधी वेबसाइट विकीलीक्स के प्रमुख हैं। असांजे ने 2010 की शुरुआत में अंतर्राष्ट्रीय सुर्खियां बटोरी, जब विकीलीक्स ने एक वर्गीकृत अमेरिकी सैनिक वीडियो प्रकाशित किया। इसने 2007 में बगदाद में अपाचे हेलीकॉप्टरों के द्वारा किए गए हमले को दिखाया गया था, जिसमें दो राइटर समाचार कर्मचारियों सहित एक दर्जन लोग मारे गए थे। इसके चलते असांजे को सरकारी कंप्यूटरों से गोपनीय जानकारी की चोरी से संबंधित आरोपों का सामना करना पड़ा और उन पर पूर्व अमेरिकी सेना के खुफिया अधिकारी चेल्सी मैनिंग के साथ साजिश रचने के आरोपों को भी लगाया गया। 2012 में उन पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगे और स्वीडन के अधिकारी यौन उत्पीड़न की जांच के तहत उनसे पूछताछ करना चाहते थे।
स्वीडन को प्रत्यर्पित किए जाने से बचने के लिए असांजे ने जून 2012 में इक्वाडोर के लंदन दूतावास में शरण ली। स्वीडन ने 2017 में उस जांच को छोड़ दिया, लेकिन असांजे के द्वारा लंदन में अपनी मूल जमानत के नियमों को तोड़ा गया। इसके चलते इक्वेडोर के राष्ट्रपति ने असांजे को दी गई अपने देश की शरण का अनुदान वापस ले लिया, जो सात सालों से चल रहा था। असांजे के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों और दैनिक जीवन के प्रोटोकॉल के बार-बार उल्लंघन के बाद शरण को वापस लिया गया था। इस प्रकार असांजे को ब्रिटिश पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और उन्हें इक्वाडोर के दूतावास से बाहर ले जाया गया, जिससे अमेरिका को उनके संभावित प्रत्यर्पण का मार्ग प्रशस्त हुआ है। हालांकि उनकी गिरफ्तारी पर विवाद देखे जा रहे हैं। असांजे की गिरफ्तारी ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, सूचना का अधिकार और राष्ट्रीय सुरक्षा चिंताओं के बीच संतुलन पर एक वैश्विक बहस को जन्म दे दिया है। एक सवाल यह भी है कि क्या असांजे एक पत्रकार हैं और विकीलीक्स पारंपरिक अर्थों में एक समाचार संगठन है। लेकिन विसिल ब्लोअर और केंद्रीय खुफिया एजेंसी के पूर्व कॉन्ट्रैक्टर एडवर्ड स्नोडेन ने गिरफ्तारी की निंदा करते हुए इसे प्रेस की स्वतंत्रता के लिए एक काला क्षण बताया है। विद्वानों का मानना है कि असांजे के खिलाफ अमेरिका द्वारा लगाए गए आरोप अविश्वसनीय रूप से कमजोर हैं। वस्तुतः विकीलीक्स के द्वारा ऐसी चीजें सार्वजनिक की गई हैं जो सत्ता में बैठे लोगों के बारे में लोगों को पता होनी चाहिए। इसने सत्ता में बैठे लोगों को जवाबदेह ठहराने का रास्ता खोला है। इसलिए विवादों के बावजूद असांजे के अभियोग को सभी पत्रकारों के लिए खतरा पैदा करने वाला माना जा रहा है। यह हर जगह विसिल ब्लोअर को दबा सकता है और अंततः लोकतंत्र को कमजोर कर सकता है। इसमें महिला अधिकारों से संबंधित दुविधा को भी आपको समझना होगा, क्योंकि असांजे के खिलाफ यौन उत्पीड़न के आरोप उन मुद्दों से कम महत्वपूर्ण हो गए हैं जो राष्ट्र राज्यों को आधिकारिक गोपनीयता अधिनियम से जोड़ देते हैं। इसके संदर्भ में यूनाइटेड किंगडम की एक सांसद के द्वारा तर्क दिया गया है कि असांजे के मामले में यह स्पष्ट कर दिया है कि महिलाओं के अधिकार अभी भी राजनीतिक नेतृत्व के लिए गौण हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि सबसे पहले तो असांजे को इस मामले पर जवाब देना चाहिए कि क्या उन्होंने दो स्वीडिश महिलाओं को संभावित न्याय से वंचित किया है अथवा नहीं। इसके संदर्भ में यूके सरकार से स्वीडन में उनके प्रत्यर्पण का समर्थन करने का आह्वान किया गया है, यहां तक कि यूएस के किसी भी दबाव पर विचार करने से पहले। इस प्रकार असांजे के खिलाफ कानूनी मामला कैसे चलेगा, यह उस तरीके की खोजी पत्रकारिता के भविष्य को निर्धारित करेगा जिसका विकीलीक्स प्रतिनिधित्व करता है। यह स्वतंत्र अभिव्यक्ति कानूनों के लिए एक लिटमस टेस्ट के रूप में भी काम करेगा, जो अमेरिका जैसे देशों में निर्बाध प्रकार की पत्रकारिता की अनुमति देता है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर तेरह में दिए गए एक अन्य आलेख की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में आईआर से है। इसमें हम बात करने जा रहे हैं काला सागर व रूस पर। रूस के द्वारा फरवरी के अंतिम सप्ताह में यूक्रेन पर आक्रमण किया गया था। तब ये माना जा रहा था कि यूक्रेन आसानी से आत्मसमर्पण कर देगा, लेकिन युद्ध के 100 दिन से अधिक बीत जाने के बावजूद अभी भी रूस को सफलता हाथ नहीं लगी है, जो उसकी नौसैनिक क्षमताओं आदि पर प्रश्न चिन्ह लगा देता है। इसी के संदर्भ में हमें रूस के लिए काला सागर के महत्व को समझना बेहद महत्वपूर्ण है। आपको ध्यान रखना है कि काला सागर यूक्रेन, रूस और जॉर्जिया, तुर्की, बुल्गारिया और रोमानिया से घिरा एक प्रसिद्ध जल निकाय है। यह है बॉस्फोरस जल संधि के माध्यम से मरमरा सागर और फिर डार्डेनल्स जल संधि के माध्यम से एजियन सागर को जोड़ता है। आगे चलकर इसका जुड़ाव भूमध्य सागर से देखा गया है। इस प्रकार पारंपरिक रूप से रूस के लिए यह यूरोप की ओर एक गर्म पानी के प्रवेश द्वार के रूप में देखा जाता है और रूस के लिए काला सागर भूमध्य सागर की ओर बढ़ने का भी एक महत्वपूर्ण कदम है। इसके अलावा यह नाटो और रूस के बीच एक रणनीतिक बफर के रूप में भी स्थापित है। इस रूप में काला सागर की भू रणनीतिक अनिवार्यता को समझा जा सकता है। भूमध्य सागर क्षेत्र में यूरोप से बढ़त लेने के लिए रूस के द्वारा हमेशा से ही काला सागर के क्षेत्र में अपनी प्रभुता को स्थापित करने का प्रयास किया गया है, क्योंकि यह रूस के लिए दक्षिणी यूरोप के महत्वपूर्ण बाजारों तक पहुंच का एक महत्वपूर्ण आर्थिक गलियारा भी है। काले सागर के इस महत्व के चलते ही लंबे समय से रूस ने यहाँ पर अपने जहाजी बेड़े को स्थापित किया है, जो सत्रह सौ तिरासी के बाद से ही यहाँ स्थापित है। इस क्षेत्र में काला सागर, अजोव सागर और पूर्वी भूमध्य सागर में रूसी नौसेना के युद्धपोत शामिल हैं और इनका मुख्यालय सेवस्टोपल में है, जो क्रीमिया महाद्वीप पर एक महत्वपूर्ण बंदरगाह है। हालांकि सोवियत संघ के पतन के बाद क्रीमिया यूक्रेन का हिस्सा बन गया, लेकिन इसके पश्चात भी रूसी नौसेना ने दोनों देशों के बीच एक समझौते के तहत सेवास्टोपल में अपनी नौसेना को तैनात किया। 2014 में जब रूस ने क्रीमिया पर ही कब्जा कर लिया तो उससे काला सागर के क्षेत्र में उसकी पहुंच और विस्तारित हुई। इस संदर्भ में यह भी महत्वपूर्ण है कि काला सागर का बेड़ा रूस की दक्षिणी समुद्री सीमा की भी रक्षा करता है।
साथ ही इसके माध्यम से रूस काफी आसानी से पूर्वी और मध्य भूमध्य सागर तक अपनी पहुंच को भी विस्तारित करता है। मास्को के दृष्टिकोण से काला सागर तक पहुंच उसकी कूटनीति और शक्ति को उन क्षेत्रों में सक्षम बनाती है जहां पहले रूस का सीमित प्रभाव हुआ करता था। आप इस मानचित्र में काले सागर की अवस्थिति को देख सकते हैं। इस मानचित्र के तहत ही आप इसके सीमावर्ती राज्यों को भी देख सकते हैं, जिसमें रोमानिया, बुल्गारिया, तुर्की, जॉर्जिया, रूस और यूक्रेन महत्वपूर्ण है। इसमें आप क्रीमिया के प्रायद्वीप को भी देख सकते हैं, जिस पर 2014 में रूस के द्वारा अधिग्रहण कर लिया गया। इसमें कुछ महत्वपूर्ण शहरों को भी आपको ध्यान देना है, जैसे कि आप इसमें ओडेसा शहर को देख सकते हैं, आप इसमें सेवास्टोपल को देख सकते हैं, साथ ही साथ आप इसमें कर्च आदि शहरों को भी देख सकते हैं। इसमें कुछ समुद्री क्षेत्र भी काफी महत्वपूर्ण हैं, जैसे कि इसमें सी ऑफ अजोव यानी अजोव सागर, इसमें सी ऑफ मरमरा यानी मरमरा का सागर, इसमें एजियन सी और साथ ही साथ आप दक्षिण के क्षेत्र में भूमध्य सागर को भी इसमें देख सकते हैं। रूस के लिए काला सागर जहां एक ओर रूस की दक्षिणी समुद्री सीमाओं की रक्षा करता है, वहीं दूसरी ओर वह सीरिया आदि के क्षेत्रों में अमेरिका और नाटो के प्रयासों को भी बेअसर कर सकता है। काला सागर के उक्त महत्व के चलते ही रूस 2014 के क्रीमिया अधिग्रहण के पश्चात से ही काला सागर पर पूर्ण नियंत्रण हासिल करने का प्रयास कर रहा है। यूक्रेन पर वर्तमान आक्रमण के दौरान भी रूस का यह महत्वपूर्ण उद्देश्य रहा है ताकि वह रूस और क्रीमिया के मध्य एक भूमि पुल की स्थापना कर सके। रूस के द्वारा मारियोपोल पर कब्जे के प्रयास को भी इसी संदर्भ में देखे जाने की आवश्यकता है, जो यूक्रेन के पूर्वी भाग का एक महत्वपूर्ण बंदरगाह है। विशेषज्ञों के अनुसार मारियोपोल पर कब्जा क्रीमिया के लिए रूस के भूमि पुल को पूरा करेगा, उसे यूक्रेनी काला सागर तट के 80% से अधिक पर नियंत्रण देगा और यूक्रेन के समुद्री व्यापार को भी काटकर रूस को सामुद्रिक व्यापार पर वर्चस्व हासिल कराएगा। विशेषज्ञों का यह भी मानना है कि रूस आगे चलकर ओडेसा के क्षेत्र में भी अपने को स्थापित करने के लिए कार्य करेगा, क्योंकि यदि ओडेसा का क्षेत्र रूसी नियंत्रण में आ जाता है तो यूक्रेन के लिए पूरे काले सागर तक पहुंच बाधित हो जाएगी, जो आगे चलकर उसे स्थल आबाद क्षेत्र ही बनाकर रख सकता है। यह रूसी क्षेत्र के तुलना में यूक्रेन अर्थव्यवस्था के लिए भयावह दृश्य होगा। यदि हम सोवियत काल के बारे में बात करें तो सोवियत काल के दौरान रूस का काला सागर पर प्रभुत्व था, जिसे तब सोवियत झील के रूप में जाना जाता था।
यूक्रेन और जॉर्जिया सोवियत गणराज्य थे, वहीं बुल्गारिया और रोमानिया दो अन्य काला सागर के बेसिन राज्य सोवियत नेतृत्व वाले पूर्वी ब्लॉक का हिस्सा थे। शीत युद्ध के दौरान काला सागर क्षेत्र में सोवियत क्षेत्र से बाहर होने वाला एकमात्र देश तुर्की था, जो नाटो का सदस्य था। हालांकि बॉस्फोरस और डार्डेनल जलडमरू मध्य पर तुर्की के नियंत्रण के बावजूद 1936 का मॉन्ट्रो कन्वेंशन यह सुनिश्चित करता था कि रूस और अन्य काला सागर देशों को जलडमरू मध्य तक पहुंच प्राप्त हो, ताकि वे वाणिज्यिक और सैन्य दोनों जहाजों को पानी में और बाहर ले जा सकें। लेकिन काला सागर में शक्ति संतुलन सोवियत संघ के विघटन के बाद नाटो के पक्ष में जाता दिख रहा है। 2004 में बुल्गारिया और रोमानिया नाटो के सदस्य बनते हैं। यूक्रेन और जॉर्जिया को 2008 में सदस्यता की पेशकश की गई थी। अगर वे भी नाटो में शामिल हो जाते तो रूस को काला सागर में नाटो तट के एक चाप का सामना करना पड़ता। लेकिन 2008 में रूस ने जॉर्जिया में सैन्य हस्तक्षेप किया और व्यवहारिक रूप से नाटो के सपने को समाप्त कर दिया। 2014 में क्रीमिया पर कब्जा करके रूस ने न केवल यूक्रेन की नाटो योजनाओं को पटरी से उतार दिया, बल्कि काला सागर पर अपनी पकड़ को फिर से स्थापित कर लिया है। अब जैसे जैसे रूस का नियंत्रण यूक्रेन में और अधिक क्षेत्रों के साथ बढ़ता जा रहा है, रूस काला सागर में शक्ति संतुलन को बल के माध्यम से अपने पक्ष में फिर से लिखना चाहता है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर 9 में दिए गए एक अन्य आलेख की, जिसका संबंध जीएस पेपर 2 में गवर्नेंस से है। इसमें हम बात करेंगे अमृत सरोवर योजना पर। देश भर में रेलवे और राजमार्ग परियोजनाओं के कार्यान्वयन में तेजी लाने वाले एक कदम के रूप में केंद्र सरकार ने रेल मंत्रालय और भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण से सभी जिलों में तालाबों से खुदाई की गई मिट्टी का उपयोग करने के लिए कहा है। चूंकि इस परियोजना में मिट्टी या गाद के रूप में कई हजारों टन मिट्टी की खुदाई शामिल होगी, अतः ग्रामीण विकास मंत्रालय ने रेल मंत्रालय और भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण को सभी राज्यों में अमृत सरोवर साइटों के साथ अपनी बुनियादी ढांचा परियोजनाओं का नक्शा बनाने के लिए कहा है। इसके अंतर्गत प्रदेश अधिकारियों से यह कहा गया है कि वह चल रही परियोजनाओं के निर्माण के लिए साइटों से खुदाई की गई मिट्टी और गाद का उपयोग करें।
आपको ध्यान रखना है कि आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत जल संरक्षण के लिए अमृत सरोवर योजना को शुरू किया गया है। 24 अप्रैल 2022 को प्रधानमंत्री के द्वारा शुरू किए गए इस जल संरक्षण मिशन का उद्देश्य आज़ादी का अमृत महोत्सव के उत्सव के हिस्से के रूप में सभी राज्यों में प्रत्येक जिले में 75 जल निकायों का विकास और कायाकल्प करना है। 15 अगस्त 2023 को समाप्त होने वाले राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम के दौरान देश भर में कम से कम पचास हजार जल निकायों का कायाकल्प होने की उम्मीद की जा रही है। केंद्र ने घोषणा की है कि उस दिन सभी अमृत सरोवर स्थलों पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाएगा। इसके तहत सभी क्षेत्रीय रेलवे के महाप्रबंधकों को मुख्य प्रशासनिक अधिकारी को नोडल अधिकारी के रूप में नामित करने के लिए कहा गया है, जो चल रही रेलवे परियोजनाओं के लिए अमृत सरोवर के निकटतम स्थलों की पहचान करेगा, गाद की उपयुक्तता का अध्ययन करेगा और एक व्यवहार्यता रिपोर्ट भी प्रस्तुत करेगा। रेलवे सूत्रों के अनुसार स्थानीय अधिकारियों से आवश्यक मात्रा में मिट्टी प्राप्त करने में देरी के चलते कई रेलवे परियोजनाएं रुकी हुई हैं। हालांकि इस मुद्दे को उचित स्तर पर उठाया गया था, लेकिन समय पर मिट्टी की उपलब्धता एक चुनौती बनी हुई है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार अमृत सरोवर मिशन भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के द्वारा कार्यान्वित किए जा रही परियोजनाओं की आवश्यकताओं को पूरा करेगा। इसमें तमिलनाडु में ठेकेदारों को मिट्टी उठाने की अनुमति देने का मुद्दा इतना तीव्र हो गया था कि इस साल फरवरी में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने ममल्लापुरम और पुदुचेरी के बीच ईस्ट कोस्ट रोड के सड़क चौड़ीकरण के काम को रद्द करने की धमकी दी। हालांकि राज्य सरकार के द्वारा इस मुद्दे को हल करने का आश्वासन देने के बाद समस्या का समाधान किया गया था। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार तमिलनाडु के प्रत्येक जिले के 75 जलाशयों से निकाली गई मिट्टी और गाद सड़क परियोजनाओं को लागू करने के लिए सड़क ठेकेदारों को उपलब्ध कराई जा सकती है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर 9 में दिए गए एक अन्य आलेख की, जिसका संबंध जीएस पेपर 3 में पर्यावरण और जीएस पेपर 2 में स्वास्थ्य क्षेत्र से है। इसमें हम बात करेंगे सुंदरवन पर संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट पर। भारतीय सुंदरवन सहित 5 भौगोलिक स्थानों पर यूएनडीआरआर यानी United Nations Office for Disaster Risk Reduction के द्वारा वित्त पोषित कोविड 19 के प्रभाव पर एक अध्ययन में बताया गया है कि महामारी और इसे रोकने के उपायों ने न केवल पूरे समाज में व्यापक प्रभाव डाला है, साथ ही पहले से मौजूद कमजोरियों को भी मजबूत किया है। सुंदरवन में लोगों को कोविड 19 और चक्रवात अम्फान के दोहरे बोझ से जूझना पड़ा है।
मार्च से मई तक कोविड 19 के प्रभाव के पहले महीने सबसे गंभीर उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में से एक के साथ मेल खाते हैं, जो 20 मई 2020 को 170 किलोमीटर प्रति घंटा की निरंतर हवा की गति से देखा गया। इसने लगभग 13 बिलियन अमेरिकी डॉलर का नुकसान किया, जिससे यह उत्तर हिंद महासागर में दर्ज किया गया अब तक का सबसे महंगा चक्रवात बन गया। शोध में बताया गया है कि कोविड 19 के लिए निवारक उपाय के रूप में स्कूलों को बंद करने में शिक्षा में भी व्यवधान देखा गया है। लॉकडाउन की अवधि के दौरान और चक्रवात के बाद कम उम्र की लड़कियों के बीच जबरन विवाह की घटनाएं बढ़ीं। इसके अलावा आर्थिक संकट और शिक्षा में व्यवधान के कारण कई परिवारों ने अपने बच्चों, विशेष रूप से युवा लड़कों को बाल श्रमिक के रूप में लगाया। महामारी का असर सिर्फ बच्चों पर ही नहीं बल्कि महिलाओं पर भी पड़ रहा है। कई महिलाओं को अपने अन्य मौजूदा कार्यभार के अतिरिक्त खेतों में काम करना पड़ता था। उन्हें वह काम करने के लिए मजबूर होना पड़ा जो अन्यथा किराए के श्रमिकों के द्वारा किया जाता था। विशेषज्ञों के अनुसार महामारी से पहले इस बात के बारे में ज्यादा जागरूकता नहीं थी कि बाढ़, सूखा या क्षेत्रीय बीमारी के प्रकोप जैसे खतरे विश्व स्तर पर समाजों पर असर डाल सकते हैं। जब कोविड 19 ने हमारे दैनिक जीवन को प्रभावित करना शुरू किया तो हमारी अत्यधिक परस्पर जुड़ी दुनिया में परस्पर निर्भरता की वास्तविक सीमा समाज के भीतर और पूरे समाज में यह कैसे प्रभाव डाल रही है, यह पूरी तरीके से दिखाई दे रहा है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर एक में दिए गए एक अन्य आलेख पर, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में आईआर और जीएस पेपर थ्री में अर्थव्यवस्था से है। इसमें हम बात करेंगे चीनी कंपनियों की मदद के लिए 400 के खिलाफ कार्रवाई पर। केंद्र सरकार ने मानदंडों और नियमों की धज्जियां उड़ाकर महानगरों में चीनी मुखौटा यानी शेल कंपनियों को शामिल करने में कथित भूमिका के लिए 400 चार्टेड अकाउंटेंट और कंपनी सचिवों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करने की सिफारिश की है। यह कड़ी कार्रवाई 2020 की गलवान घटना के बाद चीनी व्यापारिक संस्थाओं के खिलाफ सरकार के द्वारा उठाए गए उपायों की एक श्रृंखला में से एक है, जब चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के साथ हिंसक झड़पों में 20 सैनिक मारे गए थे। हालांकि सरकार द्वारा शुरू किए गए विभिन्न नियामक उपायों के कारण चीनी कंपनियों से प्रत्यक्ष विदेशी निवेश पिछले दो वर्षों में शून्य हो गया है। दोनों देशों के बीच व्यापार पिछले साल 125 बिलियन डॉलर के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया। आंकड़ों के अनुसार अप्रैल से जून 2020 में चीन से एफडीआई 15,422 करोड़ था, जबकि 2022 की पहली तिमाही में घटकर 12,622 करोड़ हुआ। सरकारी अधिकारियों के अनुसार जिन सीए और सीएस के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई शुरू की गई थी, उन्होंने नियमों और कानून के पर्याप्त अनुपालन के बिना प्रमुख शहरों में बड़ी संख्या में चीनी स्वामित्व वाली या चीनी संचालित शेल कंपनियों को शामिल करने में मदद की। इसी के चलते कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय ने पिछले दो महीनों में वित्तीय खुफिया इकाइयों से इनपुट प्राप्त करने के बाद इस प्रकार की कार्रवाई की सिफारिश की है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर सत्रह में दिए गए एक अन्य आलेख पर, जिसका संबंध जीएस पेपर वन में भूगोल और कला और संस्कृति से देखा जा सकता है। इसमें हम बात करेंगे तिवा जनजाति पर। असम की अर्थव्यवस्था में कृषि का महत्वपूर्ण स्थान है और ग्रामीण किसान इसकी रीढ़ है। इस साल मानसून से पहले अच्छी बारिश ने किसानों को अपनी फसल बोने में मदद की है। इस दौरान अच्छी बारिश से खरीफ फसल की भी उम्मीद जगी है। मौसम के दौरान पहाड़ियों और मैदानों में रहने वाले आदिवासी समुदाय कृषि से संबंधित कई अनुष्ठानों और त्योहारों को मनाते हैं। कुछ को अच्छी फसल के लिए देवताओं के आशीर्वाद का आवाहन करने के लिए मौसम की शुरुआत में मनाया जाता है। इस प्रकार से आदिवासी जीवन कृषि से जुड़े कर्मकांडों, विश्वासों और परंपराओं के इर्द गिर्द घूमता है। हालांकि शिकार की तुलना में कृषि कहीं अधिक जटिल गतिविधि है। जुताई, बुआई और कटाई लंबी, अनिश्चित और थकाऊ होती है और इसके लिए धैर्य, आत्मविश्वास और दूरदर्शिता की आवश्यकता होती है। जनजातीय समुदाय में सामूहिक प्रयास की प्रबल भावना होती है जो उन्हें रोपण के मौसम में मदद करता है और उन्हें आर्थिक रूप से लाभान्वित भी करता है, जिसमें तिवा जनजाति काफी महत्वपूर्ण है। तिवा जनजाति असम और मेघालय राज्य की पहाड़ियों और मैदानी इलाकों में रहती है। तिवा का मतलब होता है वे लोग जिन्हें नीचे से उठा लिया गया था। उन्हें असम राज्य के भीतर एक अनुसूचित जनजाति के रूप में मान्यता प्राप्त है। अप्रैल के महीने में फसल के मौसम के करीब तिवा जनजाति के द्वारा खेल चावा उत्सव को मनाया जाता है। इसमें पहाड़ी तिवा ग्रामीणों को झूम खेती के लिए भी जाना जाता है। साथ ही वे तिब्बती बर्मन भाषा को बोलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न की। पहला प्रश्न है, जूलियन असांजे के खिलाफ मामला अनेक नैतिक प्रश्नों को खड़ा करता है, जिनको संबोधित किए जाने की आवश्यकता है। व्याख्या करें। 250 शब्द, 15 अंक। दूसरा प्रश्न है, अपने नियंत्रण में अधिक क्षेत्रों के साथ जैसे जैसे आक्रमण बढ़ता जा रहा है, रूस काला सागर में शक्ति संतुलन को बल के माध्यम से अपने पक्ष में फिर से लिखना चाहता है। स्पष्ट करें। 250 शब्द, 15 अंक। पहले उत्तर की संरचना की भूमिका में आप जूलियन असांजे का सामान्य परिचय देंगे और इसके मुख्य भाग में आप जूलियन असांजे के खिलाफ चल रहे मामले की व्याख्या करेंगे। असांजे के मामले से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण नैतिक प्रश्नों को स्पष्ट करेंगे और इसके संदर्भ में उपयुक्त सुझावों को भी देंगे। अंत में आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रस्तुत करेंगे और इस रूप में आपका उत्तर पूर्ण होगा। दूसरे उत्तर की संरचना की भूमिका में आप काले सागर का सामान्य परिचय देंगे और इसके मुख्य भाग में आप काला सागर के रणनीतिक महत्व को स्पष्ट करेंगे, रूस के द्वारा काला सागर पर प्रभुता स्थापित करने के प्रयासों का उदाहरण देंगे और इसके संदर्भ में कुछ उपयुक्त सुझाव भी देंगे। अंत में आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रस्तुत करेंगे और इस रूप में आपका उत्तर पूर्ण होगा। BYJU'S एग्जाम प्रेप IAS के आज के अंक पे फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।